प्रार्थना के लिए आंखों को बन कीजिए नमस्कार मुद्रा में हातों को जोड लीजिए प्रार्थने गागी खन्नुगडन मुच्ची कई जोड़िसी नमस्कार मुद्रे धारन माड़ी सबी एक स्वर में तीन बार ओंकार का उच्चारन करेंगे तत पस्षात प्रार्थना आरम करेंगे मूरु बारे ओंकार वन्न उच्चरने माडुत्ता प्रार्थन यन्न प्रारम विसोना अम् अध्वम् सम्वदद्वम् सम्मो मनां सी जानता देवा भागं यथा पूर्वे सन्यानाना उपासते ओम् शानति ही शानति ही शानति ही आंखे खोले हातों को वापस गुट्नों पर रखिये कंड़ गड़ना तेरेरी कई गड़ना मड़काल गड़ मेलेर सी अब योगिक चालन क्रियाओं के अभ्यास करेंगे इगा योगिक का चालन क्रिया अगड़ा अभ्यास वना प्रार्मिसोना अपने स्थान पर खड़े हो जाईए निम्मा स्थड़दली यद्दू निंत कोड़ी चालन क्रियाओं का अभ्यास शरीर को लचीला बनाता है चालन क्रिया अभ्यास दिन्दा शरीर वनना सरड़ गड़स्पुर गर्दन की क्रियाओं के साथ प्रारम करेंगे कुत्तिगे क्रियगडु गर्दन को आगे और पीछे जुकानी का अभ्यास करेंगे कुतिगेन ना हिंदे मत्तु मंदबागिस्वा अभ्यासा पैरों में दो इंच का अंतर रखिये कालुगळ नडवे यरडु इंच ना अंतर विरली हातों को कमर पर रखिये कई गर्ण स्वंटत में लिडी श्वास लीजिए उसरना तिगेद कोली श्वास छोटे वे सिर को धीरे से आगे जुकाई उसरन बडुटा कुतिगेन मुनदे बागिसे स्वास भरते वे सिर को पीछे की ओर ले जाईे उस्रीण रहा कुट्ता तलियन निधान वागे मुंदक के बागे सी श्वास भरते विए सिर को पीछे ले जाईए स्वास छोटे विए सिर को सामानने सिति में ले आइए उस्रीण बिड़ता तलियन सहज शतित के टन गर्दन दाई तथा बाई और जुकानी का भ्यास करेंगे कुतिगेन बलक्क्य मत्तु यड़क्य भागि स्वा भ्यास श्वास लीजिये उसरन्न तरद कुल्णी श्वास छोटे वे सिर्को दाई तरप जुकाईए उस्वास भरते विए शिरको वापस लियाए उस्वास भरते विए शिरको वापस लियाए उस्वास छोटे विए शिरको बाई तरप जुकाई उस्वास भरते विए शिरको वापस लियाए उस्वास भरते विए शिरको वापस लियाए उस्वास भरते विए मुत्तम में उस्रन वराकुत्ता तलियन बलक के बागिसी, स्वास भरते विए सिर को वापस लियाए, उस्रन वलगेत गद कोड़ता तलियन समस्तिती गतनी, स्वास छोटे विए सिर को बाई तरप जुकाए, उस्रन बिडुत्ता तलियन एडबा कक्के बागिसी, स्वास भरत विए सिर्को सामन्य स्तिती में ले आईए उस्वास छोट वे सिर्को दाई तरप ले जाईए उस्वास बिढ़ता तलियन वलक की तिरगसी स्वास भरे वापस आईए उस्वास भरते विये वापस आईए उस्वास भरते विये शिर को सामने स्थिती में ले आईए उस्वास भरते विये शिर को सामने स्थिती में ले आईए उस्वास भरते विये शिर को सामने स्थिती में ले आईए उस्वास भरते विये शिर को सामने स्थिती में ले आईए उस्वास भरते विये शिर को सामने स्थिती में ले आईए उस्वास भरते विये शिर को सामने स्थिती में ले आईए उस्वास भरते विये शिर को सामने स्थिती में ले आईए आगे से पीछे के वोर दो बार घुमाई एरडु मन कैगडना प्रदक्ष ना करवाग एरडु बारे तिर्ग से अब विप्रीत दिशासे भी यहा अभ्यास श्वास प्रश्वास के बाद दो बार कीजिये विरुद्ध दिक्किनली अभ्यासवन्न एरडुमारी माडवेकों श्वाच छोटिवे दोनों भुजाओं को वापस ले आई उस्रन भरा गुत्ता पैगल ने यतास्तिति गतने अगला अभ्यास कटी चालन क्रिया पैरों के बीच थोड़ी दूर बनाई पादगल मध्य अंतर विरली हाथों को कंधकी सीध मेरे सामने की ओर उठाई अंगई गलु परस्परवा यदरवागिर वन्ते तोलगणने मेलत्ति स्वास लीजिए स्वास छोटे विए शरीर को दाई तरप घुमाई दाई तरप स्वास भरते विए अपने शरीर को सीधा कीजिए उस्वास इसक्रिया को दो बार और दुनाई और एक बार स्वास दीजिए स्वास छोड़े पूरा ट्वीस्ट करनाई शरीर को श्वास छोटे विए हातों को भी वापस लियाई उस्वास बिड़त्ता यरड़ू के गड़नना क्यड़े गिलसी विश्रानति माड़े घुटने की चालन क्रिया का अभ्यास करेंगे श्वास भरते विए अपने हातों को कंधे की स्तर तक सामने लियाई उस्वास भरते विए वापस आईए उस्वास चोटे वे पुनहा बैटने के स्थिती में आईए उस्वास भरते वे वापस आईए मदलने स्थिती के बन्नी श्वास चोटे वे हातों को नीचे ले आईए विश्राम कीजिए अब हम योगासनों का भ्यास करेंगे पैरों के बीच दो इंच की दूरी बनाए स्वास भरते वे हातों को सामने से कंधों के सतर तक लियाए उसर स्वास छोड़ते वे दोनों हातों को उंगलियों में आपस में फसाए कैप्रडगणन जोड़सी हतेलियों को उल्टा कीजे हस्तगणन तिर्गसी स्वास भरते वे हातों को उपर से ले आए उसर तेकेत कोलता कैप्रश्वास के साथ आसन में बने रही ताडासन शरीर में संतुलन और धड़ता प्रदान करता है एडियों को वपस लियाए किमड़ी गळने यतास्तिति के तन्नी स्वास छोटी वे हातों को सामाने स्तिति में लियाए उसर न बिड़ता कैप्रश्वास कीजे पिशान्ति वरक्षासन श्वास छोटी वे दायने पैर को मोडिये उसर न वर गया कुत्ता बलगालन तिर्गसी दायने तलवे को बाये पैर की जंगा पर रखने का प्रयास कीजे स्वास भरते विये सामानने स्वास के साथ इस आसन में बने रहे स्वास छोटे विये हातों को और पैरों को नीचे ले आई उस्रनु वर्गापुत्ता यरडु कैगलना कालगणना केळगेत्तनी अब बाये पैर को मोड़ते हुए दैने पैर को जंगा पर रख्ये यडगालना मडची बलबागत तुड़े पक्त लीडी श्वास भरते हुए अपने हातों को उपर उठाई नमस्कार मुद्रा बनाई माच अमुण्डि गेना मना मना अब श्वास छोटे हुए हातों और पैरों को नीचे ले आये विस्रन बिड़त्ता कई कालगणना केळगेत्तनी स्वल्प विश्रांति पडेरे विश्राम कीजिए अगला अभ्यास पाध हस्कासन अपना पैरों को बीच चार इंच का अंत विरली श्वास भरते हुए हातों को सामने से उपर उठाए उसरन तके दुकुलत्ता कई गलान मेलक किलदी शरीर को उपर की ओर खीचिये शरीर मनना हिगसी श्वास छोटे हुए याथा प्रकार आगे जुकिये प्लीज बेंट फारवर्ड एकोर्डिंग पिवर अपने हतेलियों को प्वायर के पंजों के पास रखीए कैगलन ना पादध पक्त लीडी तलियन ना मलकाल लगड़े के तागिसी लेड़ एड़ तच्च वर नी इपोसिबल सामाननी स्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रही तितियली आसन द समतोल वणना कैद अब स्वास भरतेविये हतेलियों को उपर उठाए और शरीर को सीधा कीजिये उसरन तकेद कोड़ता निधान वागी यतास तितिके बन्नी उसरन बिड़ता यरड़ू कैगलन क्यले गड़सी विश्वाव कीजिये अब हम अर्द चक्रासन का अभ्यास करेंगे अपने हातों को कमर के पीछे रखिये निम्म कई गड़न स्वंटद में लिट कोड़ी स्वास भरतेविये सिर और कमर को पीछे ले जाईए उसरन वड़के तकेद कोड़ता तले मत स्वंटवन्न हिंदक के तकेद कोड़ होगी श्वास छूड़िये और सामानी श्वास करश्वास के साथ आसन में बने रहने का प्रयास कीजिए आसन वड़ना समस्तित्य लेकाइद पड़ी संदरवादन्ता अभ्यास अक्रमा ये आसन श्वासन क्षमता को बढ़ाता है अब श्वास भरते हुए सिर को वापस ले आए उसरन तकेद कोड़ता तलियन ना देवन मेलक यत्ती श्वास छोटे हुए अपने हातों को सामानी स्थिती में ले आए और प्रिश्वाम कीजिए अग्लासन त्रिकोनासन दोनों पहरं के बीच तीन से चार फीट की दूरी वनाए यरडू कालुगळ नडवे मूर रिंदा नाल को अडिगळ अंतर विरली स्वास लेते हुए दोनों हातों को बगल से कंधों की उंचाई तक लियाए उसरन वडगित के दुकुलत्ता यरडू के गलन भुजद वरगे मेलती दाय पैर के पंजे को दाई तरफ गुमाई बलपादवन बलवदी के तिर्गसी स्वास छोटे हुए धीरे धीरे दाई त बलपाद दिन्द इडिसी अपने सिर को उपर उठाई और मध्यमा उंगली को देखी तलियन मेले क्यत्ती यडगे मध्यत दरडन नोडव प्रया समारी इस आसन में कुछ देर बने रही अब स्वास भरते हुए वापस आई उसरन वड़गित कुलत्ता यता सितिक बननी पादवन्न नेरवा गिरसी अब बाय पायर के पंजे को बाय तरफ गुमाए यडगालिन पादवन्न यडबधी के तिरुगसी स्वास छोटविये बाय तरफ जुकते जाए निधान वागी उसरन विडुत्ता यडबाग के बागी बाय हाथ को बाय पायर के पीछे रखी ए अपने सिर को उपर की ओर गुमाए और मध्यमा उंगली को देखिए तलियन मेले के तिरुगसी मध्यद बेरड़ना नोडवा प्रया समाड़ी आसन में कुछ देर बने रहे स्वास भरते विये वापस आईए उसरन तके दिकुलत्ता मरले बनी अपने बाय पैर को पंजे को सिधा करलीजिये यडगालिन पादवन नेरगवा गिरसी दोनोँ पैरों को मिलाईए और हातों को भी वापस लियाए विश्रांग कीजिये यलडू कालगड़ना कूडसी यलडू कईगड़ना यतास्तितिके तन अब हम बैट करकिये जाने वाले आसनों का अभ्यास करेंग इगा कुडित माडवा आसनगलना अभ्यास माडवना आरामसे बैट जाईए लिधान वागी यल्लरू कुडित कोली पायरं को सामने की तरफ सिधा कर लीजिये नेम यलडू कालगड़ना मुंदक के चाची हातों को नितम के पास रखिये यलडू कईगड़ना स्वंटद पक्कद लिडी कमर सिधा कर लीजिये ब्यन्नना नेरवागिरसी इसे दंडासन कहते हैं इदू दंडासना अब हम बद पैरों को मोड़ते हुए दोनों तलवों को मिलाई उसरना तगद कोलत्ता कालगड़ना मडची हिम्मड़िगड़ना सेरसी स्वास छोटे हुए पंजों को पकलीजिये उसरन भरवाकुत्ता कालगड़ना हिडीरी अपने एडियों को शरीर के तरफ ले जाईे यलडू जाईे नेरवागे कुडित पल्ली यह आसन महिलाउं के लिए बहुत लाबदारेक है यह आसनवू महिले रिगे तुम्बा लाबदारक के वादम तक वापस दंडासन में वापस आईे थोड़ी देर विश्राम कीजिये उन्हा दंडासन थितिक बंदो विश्रानति माड़ पलाब्यास वज्रासन पायरों को मोड़ते हुए एड़ूंके बीच बढ़ जाई यलडू कालगणन मडची पादन मेल कुड़ित पल्ली दोनों पायरों के अंगूटे मिले हुए हो पाद द बेरडगणन कूडसी हातों को गुटनों पर रखी यलडू कैगणन मलकालेन मे पर और गर्दन को सीधा कीजी ब्यन्नु मत्त तले नेर्वा गिरली सामान निश्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहे वज्रासन इसी के आगे हम उष्ट्रासन का अभ्यास करेंगे अर्द उष्ट्रासन अपने गुटनों पर खड़े हो जाई यलडू मलकालेन मेल निश्वास लेते हुए सिरो और कमर को पीछे की तरब जुकाए उसरन तकेद कुड़ता तले मत बिननना हिंदक के निधान वागे बागे से श्वास छोड़िये सामान श्वास प्रश्वास के साथ आसन के अंतिम गड़ी में रहने का प्रयास कीजिए अर्दवुष्टरासन कमर दर्ध को ठीट करने में बहुत साहे कर श्वास भरते वे सिर को उठाए और शरी को सीधा कीजिए उसरन तकेद कुड़ता तले मन निरवागिर सी श्वास छोड़िये वजरासन के सिति में बढ़ जई अगला ब्यास सेशकासन दोनों गुटनों के बीच कुछ इंच की दूरी बनाए यरडू मलकालगने सल्पा अगला माड़ी हतेलियों को गुटनों के बीच रिखिये यरडू कई गलना मलकालगने मध्धे इडी स्वाच छोटे वे बिना नितमव को उठाए शरीर को आगे की ओर खीचिये प्लीज स्ट्रेच वर बोडी फारवर्ड ऐज मच अज पॉसिबल चाती और ठोडी को जमीन पे लगाई चाती और ठोडी को जमीन से लगाई यदे मत्व गल बना निलके तागिसी सहजश्वास वुट्षवास दुंदिगे आसन दली निल सामान ने श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहे यह आसन तनाव और गवरहट को कम करने में बहुत मददायक है श्वास भरते वे सिर को उपर उठाए उस्रन तेगेद कुलता शरीर वन्न मेले क्यत्ति श्वास छोड़िये दोनों पैरों को मिलाईये वज्रासन में विश्राम की अगला अभ्यास उत्थान मंडू कासन दोनों गुटनों को फैला लीजिये इरडू मालकाल गड़ना सल्पागलवा गिट पड़ी स्वास लेते हुए अपने हाथों को उपर उठाए उस्रन तेगेद कुलता इरडू के गड़ना मेले क्यत्ति स्वास के सिर को पीछे से दोनों हाथों को मोड़िये हतेलियों को विपरीत कंदे पर रिखिये हस्त गड़ना वंदर मेलन दो हिंद गड़े इत्कोली पीट एवं गर्दन को सीधा कीजिये कत्तु मत बेनना नीरवागिरसी सामाननी स्वास प्रस्वास के साथ कुछ देर तक आसन में बने रगी आसन रसित्यना खाई दिखोड़ी स्वास भरते हुए अपने दोनों हाथों को उपर कीजिये उसरना तेगेत पल्डी एवड़ुके गड़न मेलक्यत्ती स्वास छोटिवे दोनों हाथों को गुट्टू गुटने परले आई उसरना बिटत्ता एवड़ुके गड़न मलकालन मेलीडी अब गुट्नों को मिलाई वजरासन में बैट जाई मलकालन जोड़सी वद्रासन दले कुट्ट कोणी जोनों पैरों को सीधा करे दंडासन में आजाई थोड़ी देर केले विश्यान कीजिए एवड़ुकालन नेर माड़ी दंडासन दले कुट्टों सल्पा समया विश्यान की वक्रासन अब दाय पायर को मोड़ते हुए पंजे को बाई गुटने के पास रखी बलगालन मड़िचित्ता बलपादवन यड़ मौलकालेन पक्कद लीडि अपने बाई हाथ को दाय पंजे के पास रखी यडगेन बलबादद पक्कद लीडि श्वास छोटे विए सिर और शरीर को दाय तरप मोड़िये पिस्टिवर बोड़ी टुवर्ज तर राइट साइड उसरन बिड़ता शरीरवन बलबागे के तिरुगसी वक्रासन अर्दमत्चेंजासन मदुमेह को नियंतर करने में बहुत साहेक है अब स्वास भरे वापस अब इस आसन को बाई तरप सेही भी करेंगे इस आसन मनना यडबागन दिन्दलु सहा माडवना बाई पैर को मोड़िये पंज को दाहिने गुटने के पास रखिये लिदानवागी बलगाले नमडची यडपा ददा मलकाले न पक्क दलिडी अपने दाहिने हाथ को बाई प अब स्वास भरते विए दंडासन में वापस आई उसरना तकेद कोड़ुत्ता यतासिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अब हम पेट के बल लेट कर किये जाने वाले आसनों का भ्यास करेंगे फिर को मंच की वोर रखते हुए पेट के बल लेट जाए तलियन ना वेदी के कड़े माड़ी उदर दमेले मालेगी तले नन कड़े माड़ेगे प्लीज पूट्ट्टी वारेट तरुवर्च तस्टेज्ट्ट बहध भध धन्यवात मकरासन का भ्यास करेंगे अपने दोनों पेयरों के बीच कुछ इंच की दूरी बनाए यर्डू का लगल मध्य अंतर विरली दोनों को हिनियों को मोडते हुए दाई हतेली को बाई हत अब अपने सिर्कों हतलियों पर रखिये और विश्राम कीजिए तलियन्ना अंगई गड़ेले मेट्टो विश्रामिसी मकरासना मैं मन गड़िगे शांती संतोश वन्ना तंद कोडवासना अब हम भुजांगासन का अभ्यास करेंगे दोनों परों को मिलाईए यरड़ू कालगड़न जोड़सी स्वास भरे अपने दोनों हातों को आगे की वोर सीधा कीजिए स्चेचिवर आमस स्वास छोटे विए अपने हातों को मोड़िये हतेलियों को सीने के पास रिखे कई गड़न यदे पकत लेड़ी निम्मा स्वास भरते विए अपने थोड़ी और चाती को नाभी वाले भाग तक उठाई अब स्वास छोटे विए छाती और माथे को जमीन पर रखिए उसरन विड़ुत्ता यता सिति गवर्णी मकरासन में विश्राम कीजिए अगला भ्यास शलबासन मुंदिनासना शलबासन अपने पैरं को मिलाई यरड़ु कालगणन दैविट्टो जोड़िसी अपने हातों को जंगाओं के पास रखिए निम्मा कैई गड़न त्वड़े पक्रक्के तन्नी ठोड़ी को जमीन से लगाई गद्धवन जमीनी के तागिसी स्वास भर्तेवे दोनों पैरं को उठाई उसरन तकेद कोलत्ता एरडु कालगणन मेलक केत्ती पैरं को सीधा रखिए पैरं को सीधा रखिए श्वास छोट वे अपने पैरं को नीचे लाई उसरन बिड़त्ता कालगणना केडगे तन्नी हातों को आगे लाकर मकरासन में विश्राम कीजी कई गड़न मुंदक के तन्दू मकरासन दली विश्रम इस अब हम पीट के बल लेटकर किये जाने वाले अब्भाई या दाई तरप करवट लेते हुए पीट के बल लेट जाएं बला अत्वा यडबागद के वरली बेंडिन मेले माय लिक पड़ श्यवासन स्थित्यन मलक पड़ शेत्व बंदासन जिने गर्दन में दर्ध हो इस आसन को सावधान के साथ करें दोनों गुटनों को मोड़ते हुए अपनी एडियों को नितम के नस्दीक लाईए यर्डू मलकाल गड़ मड़ चुत्ता निमा हिम्मडियन पुष्टत समीपक के इड़ी अपने ठकनों को पकड़ लीजिए पाद दकीलु गड़न ना फि सेतिवे आकारवन माड़ी सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रही श्वास छोटे विए कमर को नीचे कीजिए उसरन बिड़ता बेंडन न क्यड़ गिर सी शवासन में विश्वाम कीजिए अगला भ्यास उत्थान पादासन मुंदिना असना उत्थान पादासन पैरों को मिलाई काल गड़न जोड़ सी हातों को शरीर के बगल में रखी कैई गड़न देहद बदिगड़ लिर सी श्वास लेते हुए दोनों पैरों को उपर उठाए पैंतालिस निगरी का कोन बनाई सामान श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रही सल्पा मेलेत बेको बाड़ मेलेत वर्द सहजवाद उस्तरास्था श्वास छोटी हुए दीरे से पैरं को जमीन पर लाई श्वासन में विश्वाम कीजिए कालगळन केलगळसी विश्वान्त माड़ अगला भ्यास अर्द हलासन दोनों परों को मिलाई खातों को जंगाओं के पास रिखी यरडू कालगळन जोडसी कैईगलन त्वड़े हत्तराईडी श्वास भरते विए धीरे से पैरं को उपर उठाई उसर नत्यकेद को लुत्ता कालगळन मेलक्यत्ती नब्बे डिगरी का कोन बनाई नितम से कंधे तक शरीर बिल्कुल सिधा रहे पुष्ट दिन्दा कत्तिन वरगे देह वना नेरवा गिरिसी ये आसन उच्च रक्त चा अगला भ्यास पवन मुक्तासन अपने पैरं को मिलाई यलडू कालगळन जोडसी स्वास लेते हुए गुट्नों को मोडिये उसर नत्यकेद को लुत्ता मलकालगळन मडसी अपने जंगाओं को सीने के पास लियाई त्वडगळन यदे हत्तिरा तन्नी स्वास चोटी वे दोनों टांगों को हातों से पकड़िये उसर नुबिड़ता यड़ू कालगळन खई गड़न दा हीड़ित कोल्डी सिर को उपर उठाए तलेन मेलक्यती अपनी ठोड़ी को गुट्नों के बीच लगानी का प्रयास कीजे तम गद्ध वन्ना मोलकाली गेस परशलू परशी शलू प्रयात्न माड़ी सामानी श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहेए अब स्वाच छोटे वे सिर और दोनों पैरों को जमीन पर वापस लाईए उसरन नुबिड़ता तले मत्तु कालगळ ना मोदिन्य स्थिती गे तन्नी विश्राम कीजे अब हम थोड़ी देर के लिए शवासन का भ्यास करेंगे पैरों और हातों के वीच उचित दूरी बनाए कई मत्तु कालगळ नडवे सल्प अंतरगिरली हतेलियों को आसमान की ओर खुला रखी हस्त गड़ना आकाश ददेगे मखमाडिरली आंखे बन कीजी कन गड़न मुच्ची तीन बार लेंबा गहरा श्वास प्रश्वास कीज़े दीर घ्वादा श्वास अमत्त प्रश्वास शरीर के प्रत्येक अंग के प्रती सजगता का भाव संपूर्ण शरीर को शितिल कीज़े शरीर दा प्रत्योंदु अंग वन्ना गमनिसी सज़िल गोलसी श्वासन चिन्ता और तनाव को दूर करने में साहेक धीरे से बाई या दाई और करवट लीजिए और उठकर बाइट जाएए मैं जानता हूँ आप चाते हैं और कुछ देर तक विश्रांग करें आगे बढ़ना है कर पाल भाति के अभ्यास करेंगे किसी भी ध्यानत्मकासन में बढ़ जाएए ध्यानत बंग्यले कुर्ट-कुर्ड़ि आंखों को बन कीजिये कन्नु गड़न मुच्ची, कमर वर गर्दन को सीधा करे, हातों को गुटनों पर रखी, यरडू कई गड़न मलकाल गड़न मेलीडी, गहरा लंबा स्वास लीजे और स्वास छोट्टु विए, उदर की मास पेश्यों पर दबाव डालते हुए कपाल भाती का अभ्यास करेंग कपाल भाती का पहला चक्र तीस आवरतिया मेरे साथ करेंगे, सब लंबा सास लीजे स्वास छोड़िये, उस्रेन बिड़ी, विश्यान कपाल भाती का दूसरा चक्र के लिए त्यार हो जाएए, तीस आवरतिया, लंबा सास लीजे कपाल भाती का आखरी चक्र तीस आवरतिया, लंबा सास लीजे स्वास छोड़िये, विश्यान कीजिए, शांती का अनुभव कपाल भाती के साथ कपाल भाती प्राणायाम को अभी प्राणायाम के अभ्यास के लिए हमें तयार करें अब हम अनिलोम इलोम प्राणायाम का अभ्यास करेंगे कमर एवं गर्दन को सीधार की, कत्तु बिननन नेरवागिर सी, बाई हतेली से ज्ञान मुद्रा बनाई यडगई हस्तवन्ना ज्ञान मुद्र गत्तनी, दाई हतेली से नासाग्र या प्राणाय मुद्रा बनाई बलगई हस्तवन्नो नासिकाग्र अत्वा प्राणाय मुद्र गत्तनी, बाई नासिकासे श्वास लीजी, दाई नासिकासे स्वास छोड़ी यडः होरडेंदा श्वास तकेद कोलडी, बालह होरडेंदा बिडी अब बाई नासिका से श्वास लीजिए और बाई नासिका से स्वास छोड़े ये अनलो मिलोम का एक चक्र है इसे चार बार और दो राई इदू अनलो मिलोम दा वंदू उरत प्रत इदना नाल को बारे पुनरा वरतने माड़ोना बाई से सास लेना है दाईने से चोड़ना है दाईने से स्वास लेना है बाई से चोड़ना है slowly inhale to the left nostril exhale through the right nostril again inhale through the right nostril exhale through the left nostril the gehera lamba swast prash was alternative nostril breathing you she's a pranayam ka abhyas karen ga ga ुसे पहले दोनों हातों को ताई गुटने पर ज्ञान मुद्रा में रखी वापस आई यरडू कई गड़े न मलका लगड़े मेडी जीव को बाहर निकालिए ट्यूब नामा आकर बनाए नालिगेन होरगे तंदो नड के रूपदली नालिगेन सुत्ति सी जीव से गहरा स्वास लेना है नासिक्या से धीरे से छोड़ना है पांच बार करेंगे सास लिजी साथ छोड़ी स्वास लिजी छोड़ी आखरी बार आराम से बाट जाए ब्रहामरी प्राणायम का भ्यास करेंगे आखों को बन रखिए कन गळन मुच्ची गहरा लंबा स्वास लेना है स्वास छोटवे ब्रहामर के समान मकर ध्वनी का गुंजन करना है स्वास लिजी मत वंद सारे और एक बार सास लिजी इसी अभ्यास को शन्मू के मुद्रा के साथ तीन बार करेंगे शन्मू की मुद्रा धारन कीजिए शन्मू की मुद्रे धरसी सास लिजी सास लिजी सास लिजी दोनों हतेलियों को नीचे लाइए गुट्नों परक्षि कईगणना केल गिट्टो ज्ञान मुद्रे लिरसी अब हम थोड़ी देर के लिए ध्यान का अभ्यास करेंगे स्वल्प समय द्वरगे ध्यान दा अभ्यासव नमाडो ना मेरू दंड में मेरू दंड को सीधा रखिए बिननन नीरवागिर से ध्यान मुद्रे लिकुलित कोड़ी ध्यान मुद्रा को धारन कीजिए कंधों को कमर को शिठिल कीजिए कमर सीधा रखे शरीर को सीधा कीजिए अपने श्वास प्रश्वास पर थ्यान कीजिए तम्मा श्वास प्रश्वास द मेले संपूर्ण गमन विर्म धीमा और गहरा श्वास प्रश्वास श्वास के साथ साथ विचार विचारों पर अपना लक्ष हर विचार के साथ कुछ भावनाएं श्री श्वास विचार भावनाएं जोड़ते जा रहे हैं एक होते जा रहे हैं एक आग होते जा रहे हैं जैसे जैसे मिलते जाते हैं मन शांत निर्मन कोमन विचार शुद्ध पवित्र भाव प्रसन्नता दिव्यता ऐसे स्थिती में खुर्दय में प्रणव का धारन करें खुर्दय कमल दल्ले ईश्वर्न स्वरती परमात्मन स्वरती माचामंडी जेविया स्वरती ठ्यार ध्यान योग का एक सबसे जरूरी अंग है असल में ध्यान ही योग है जब मन शांत हो जाता है तब संकल्ब करते हैं उस संकल्ब पे इस संकल्ब से सिद्धी हो दिए सिद्धी प्राप्त हो संकल्ब करेंगे हमें अपने मन को हमेशा संतुलित रखना है नम्म मनसर्ना सदा काला शांत वागित कोड़ इसी में हमारा आत्म विकास समाया है इदर ले आत्म विकास आड़ेगी देगा मैं स्वयम के प्रति कुटुम के प्रति कार्य, समाज और विश्क के प्रति स्वास्थ्य और शांति के प्रचार के लिए संकल्प बद हूँ संकल्प बद हूँ मैं मानव मूल्यों का पालन करने के लिए प्रति बद हूँ और देश के विकास के लिए समर्पित हूँ समर्पित हूँ समर्पित हूँ देश अदा विकास सकता गे तनुमनों गड़न्न अर्पिस्व संकल्प दुदिगे शांति पाठव न माड़ोना शांति पाठ के लिए नमस्कार मुद्रा धारन कीजी शांति मंत्रकागी यरडू के गड़ना नमस्कार मुद्रेले तके दिकोन्ड बणनी वंदु सारी वंकार नंतरा शांति पाठ सर्वे भवन्तो सुखिनाह सर्वे संतो निरामया सर्वे भद्रानी पश्यम्तो मा कश्चित दुख भाग भवे मा कश्चित दुख भाग भवे ओम शान्ति ही अब हतेलियोंको कुछ समय तक आंखो पर रख्ये आतोंको अब वापसली आये आंके कूले यरडू कई गड़नना कई गड़िसी कई गड़नन कन्नु गड़न तरेरी तम्मेल लरिगू तुम्बु हुर्दियदा धन्निवाद गड़ू आप सभी का बहुत बहुत धन्निवाद आपका दिन मंगल मैं हो भोलो भारत माता की बहुत बहुत धन्निवाद बहुत ही मनुरुम द्रिश्य